ट्रेक्टर के पीछले टायर इतने बड़े क्यों होते हैं? क्या आपने कभी सोचा? अगले एक मिनिट में आपको पता चल जाएगा कि ऐसा क्यों होता है? लोग सोचते हैं कि ट्रेक्टर का इंजन बाकी गाड़ियों की तुलना में ज्यादा सक्तिसाली होता है लेकिन ये पूरी तरह से सच नहीं है हाँ ये जरूर है कि ट्रेक्टर भारी भरकम चीजों को आसानी से खीच लेता है ट्रेक्टर को देखना हमारे लिए कितनी सामानने सी बात है ना किसानों की खेती के लिए सबसे ताकत और मसीन ट्रेक्टर की बनावत अपने आप में ही बहुत अलग है हमारे भारत जैसे किरसी संपन्न देश में ट्रेक्टर एक आम बात है गाउं के लोग बचपन से ही ट्रैक्टर को देख रहे हैं लेकिन उनको ए नहीं पता कि ट्रैक्टर के पिछले टायर बड़े क्यों होते हैं चलिए समझते हैं ऐसा क्यों होता है देखो ट्रैक्टर किसी कार और बाइक के मुकाबले अधिक कीचड या मिट्टी में आसानी से अपने काम को अंजाम देता है ट्रैक्टर संकम होने की वज़ा से कार या बाइक कीचड में फस जाते हैं लेकिन पिछले टायर बड़े होने के कारां ट्रैक्टर आसानी से निकल जाता है ट्रेक्टर में पीछे बड़े टायर लगाने से टायर कीचन में धस्ता नहीं है और अच्छी पकड़ बनाये रखता है और रही बात अगले पहिये की तो ट्रेक्टर के दोनों अगले पहिये छोटे इसलिए लगाये जाते हैं ताकि मोन पर घुमाने में आसानी रहे साथ ही साथ आगे देखने में भी आसानी होती है ट्रेक्टर का इंजन आगे होता है इसलिए वजन को बराबर रखने के लिए पीछे बड़े टायर लगाने जरूरी हैं साथ ही पीछे वाले डोनों बड़े टायर लोड खीचते वक्त ट्रेक्टर को आगे से उठने नहीं देते हैं और ट्रेक्टर आसानी से खेतों और कीचर में चल सकते हैं आप गौंसे हैं या सहर से कॉमेंट में जरूर बताएं आपका बाहु मूले समय देने के लिए धन्यवाँ